अपने जीवन में निरंतर सुक की अभिविद्धी के लिए नीती के विश्यों का अश्रवन कर रहे हैं नीती अच्छाईयों को बढ़ाने वाली होती है और आपके अंदर में जो बुराईया हैं उनको प्रतक करने वाली होती है लेकिन जो बुद्धी मान होते हैं वही नीती वान हो पाते हैं और जो पुन्य वान होते हैं उन्हीं के पास नीती का ग्यान हो पाता है नीती वान बनना कटिन नहीं है नीती का भ्यास करना कटिन है जितना आपका व्यक्तित्व महान होगा उतना आप नीती वान होगे बड़ा हिर्दाइन और चोटी चोटी बातों का इग्नोरेंस ये नीतिवान के पास होता है कि हर बात को वो हिर्दाइन में लेके नहीं चलता हर बात को छोड़ो आगे बढ़ो ऐसा विक्ति नीतिवान होता है आज अपन एक और नीति देखते हैं यहां कह रहे हैं कि आपका जो द्रिष्टी कौन है देखने का नजरिया है विक्ति के प्रति वस्तु के प्रति उन नजरिया कैसा है वो जादा महत्मून है वक्ति से और वस्तु से जो आपका नजरिया है उसको आप देखे कि आपका नजरिया कैसा है क्योंकि जैसा आपका नजरिया है वैसा आपका भविश्य है कमियां देखने की आदत छोड़ें और खूबियां देखना प्रारंब करें जो आपके अंदर एक आदत है कमियां देखने की उनसे दूर हटें और खूबियां देखना प्रारंब करें कमियां देखने से आपके अंदर भी कमियां ही बढ़ेंगी और खूबियां देखने से खूबियां बढ़ेंगी यह आप बुराईयां देखोगे तो बुराईयां ही बढ़ेंगी अच्छाईयां देखोगे तो अच्छाईयां बढ़ेंगी एक बात देखो गौर से की कितना ही सुन्दर दीवाल में पेंट हो एक छोटा सा काला दाग लगा हो तो पूरी दिवाल की प्रसंसा नहीं होती विक्ति क्या कहता है वहाँ पेंट खराब है इसको कहते हैं Missing Tiles Thesis एक बहुत बड़ा Swimming Pool बनाया गया वैज्यानिकों ने खोच करी बहुत बड़ा Swimming Pool बनाया और उसमें बहुत सुन्दा टाइस लगाए विक्ति आता था देखता था बहुत खोश होता था लेकिन उन्होंने क्या किया जहां से एंट्री थी वहाँ दो टाइस नहीं लगाए वो जगा खाली छोड़ दी विक्ति आता चारों तरफ देखता लेकिन जैसी वो पूल में जाता और पूल से बहार आता यही बात कहता कि यह वहाँ पूल में टाइस नहीं लगे उस विक्ति ने हजारों टाइस लगवा है तो उसकी कोई कीमत नहीं थी दो मिसिंग थे जब रिमार्ग बुक में रिल लिखवाते थे वो लोग तो सभी लोग यही लिखते थे कि बाकी सब ठीक है वहाँ दो टाइल्स कम है एक यूमन टेंडेंसी है एक मनुश्यों की प्रकृती है कि वो कमिया देखते हैं खूबिया नहीं देखते इसलिए मनुश्यत्र तक ही निश्चित है मनुश्यों करके देवत्व तक पहुँचना है तो कमिया नहीं खूबिया देखना पड़ेंगे आप जब किसी विक्ति की कमिया देखते हो आपके अंदर वो कमिया प्रवेश कर जाती है तब आप उसको बोल पाते हो इसलिए निंदा और कमिया से दूर हटके हमें खूबियों पर गौर करना चाहिए उस वस्तू में गुण कितने हैं इनका व्याख्यान हो तब तो बात है और उसी का चिंत्वन हो तब तो बात है आप अफगुणों का चिंत्वन करोगे तो वो अफगुण उतनी देर के लिए आपके दिमाग में है की नहीं माना कि कोई है वो सिगरिट पीता है माना कि कोई व्यक्ति सिगरिट पीता है बाकि उसके अंदर सभी अच्छे गुण है अभिशेक भी करता है पूजा भी करता है भगवान की वक्ति करता है गुरूं की सेवा करता है व्यापार भी करता है माता पिता की भी सेवा करता है लेकिन अगर आप उसकी कमी देखोगे वो सही है गलत उसकी बात नहीं कर रहे अभी अपन अपने सही गलत की बात कर रहे हैं अगर आप उसके अंदर कमिया देखोगे तो आपके अंदर वो कमी पहले प्रवेश करेगी फिर आप उसको बोल पाओगे इसका मतलब आपने पहले कमियों को देखा है इसलिए एक चोटी सी कमी यद्यपी उसके सारे गुणों को हर के ले गई है लेकिन अपन ने जो उसकी कमी देखी है यह अपनी कमी है समझ रहे कि फिर से बोलो जो अपन ने दूसरों की कमिया देखी है यह अपनी कमी है खूबियां देखो आप दो क्योंकि कमियां तो सब में है अगर आप सोचों की परफेक्ट विक्ती मिले आपको हर काम के लिए और आप उसकी खोज करने निकलना तो चुराये पर अकेले खड़े मिलोगे चुराये पर अकेले ही खड़े मिलोगे क्यों? हर किसी में कुछ न कुछ कमी तो है जो परमात्मा बन चुके हैं बस उन में ही कमी नहीं है बांकी सब में कमी है इसलिए जिसको बड़ा वेक्तितो बनाना है अपना और हो चाहता है आप अगर चाहते हो कि निरंतर काम्यावी मिले सफलताएं मिले, जीत मिले तो अगर आप ऐसे काम्यावी चाहते हो तो खूबियां देखने से मिलेंगी कमियां देखने से सिर्फ निराशा मिलती है जब आप किसी की कमी देखते हो तो मन में निराशा आती है मन अदास हो जाता है आप किसी की खूबियां देखते हो तो मन प्रसन्न हो जाता है क्या देखना चाहिए अगर आप कमियां देख रहे हो तो निरास ही रहोगे आप तो उसकी खूबियां देखो कि उसमें गुण क्या क्या है तो आपके अंदर भी प्रसन्निता आएगी और निरास होने से सफलता नहीं मिलती प्रसन होने से मिलती है अगर कोई पूछे तो उसकी कमी उसको ज़रूर बताना लेकिन सोच लेना कि विक्ती तूट जाएगा लेकिन ये सोच के रखना कि विक्ती तूट जाएगा क्यों ऐसा क्यों कह रहे हैं महराजी इसी लिए कह रहे हैं क्योंकि कमी सुनना भी हर किसी को पसंद नहीं है व्यक्ति कोई काम करता तो पूछता ये ये पैंसिल कैसी लग रही है अपने बोल दिया कि बहुत बढ़िया है तो वो खुश है और आपने बोल दिया थोड़ी और अच्छी वाली भी ले सकते थे हो देखो उसको और अच्छी वाली ले सकते थे कभी ली उसने कमपनी की पैंसिल व्यक्ति आपसे प्रसंसा सुनना चाहता है निंदा नहीं लेकिन जो प्रसंसा करें वो शत्रू है जो आपकी कमिया बताए वही मित्र है प्रसंसा करने वाले हजारों मिलेंगे लेकिन आपका सुधार करेगा जो ऐसे लोग बहुत कम मिलेंगे बात आड़ी समझ में इसलिए अपन सुधार के ऊपर काम करें वो ज्यादा अच्छा है अपनी कमिया स्वयम खोजना प्रारम करो इस सबसे कटिन काम है क्योंकि अपनी कमिया अपन कोई कमिया नहीं लगती जिसे एक महीने में कितने दिन अभी शेक पूजा करते हो बोलिए आपकी कमियों की बात चालू करती तो चेहरा अदास कितने दिन पूजा अभी शेक करते हो कितने दिन किस बात के तुम गुरु भक्त हो फिर कमी देखो अपनी कमी स्वयम खोजो न अपन कि अपनी अंदर कमी क्या क्या है अलग अलग फिल्ड्स में इसको बोलते हैं एक चार्ड बनाते हैं रिलिजियस, शोशल, फैम्री रिलेटेड, पर्सनल इसमें अपनी कमिया लिखो किसी को दिखाने की ज़रूरत नहीं है अपनी कमिया लिखते जाओ कि शोशल एक्टिविटी में रिलिजियस एक्टिविटी में मेरी कमी क्या क्या है और खोजो और खोजो फैम्ली रिलेटेड कमिया मुरे अंदर क्या क्या है ऐसा जो आप चार्ट बनाओगे उसमें अपनी कमिया लिखो और हर दिन कमी दूर करो आपके विक्तिद्व का निर्माण होगा विक्तिद्व का निर्माण चाहते हो अगर आप लोग अपना तबहिया अपनी कमिया स्वयम देखना प्रारम करो दूसरों की कमिया देखने से अपना विकास नहीं होगा अपनी कमिया देखने से अपना विकास होगा ऐसा जिस दिन भाव आपके अंदर हैगा विकास कई गुना हो जाएगा अब किसी के दांत नहीं है माना किसी के दांत नहीं है लो उसके तो दात ही नहीं है, अजिते उसमें अच्छा ही देखो, चलो दात नहीं है, तो दात का दर्द भी नहीं है, कमियां तो हर चीज में न, और दात वाले के अंदर कम ही देख लो, कुछ फस जाता है तो टेंसन होती निकालो, डॉक्टर के पास जाओ, दर्द होता है, निकलवाओ वो टेंसन फिरी है जिसके सिर पे बाल नहीं है उसको दिखके यह मत बोलो कि टकला है उसको दिखके सुचो यार सुकून है कोई विकल्पी नहीं है न कटिंग के पई से लगना है न कुछ सुकून से हाथ पेरो और मस्त रहो और आशिरवाद भी मिलेगा गुरू का तो डारेक्ट मिलेगा भालों में तो डिस्टर्बेंस हो जाता है अच्छा सोचेंगे न पर न अच्छा ही है इस प्रकार का विचार करना कमियों से उपर उठकर के काम करना बड़ी सफलताएं मिलेंगी शेश अपन इसके आगे विच पिचार करेंगे क्योंकि मानव की एक मानसिक प्रक्रिया होती कमी देखने की और वो आपके दिमाग में फिट है जैसे एक दांट टूट जाए जी वहीं वहीं जाएगी क्यों कमी है न अच्छा देखो आप इस कमरे में पानी बर दो और एक इट कम हो पानी वहीं से बाहर निकलेगा तो ऐसे ही है जो जीस कम कमिया होती है न उसी की ओर जिस्टी जाती है इन से उपर उठकर के अच्छाईयों को खोजें अच्छाईयों को बढ़ाएं तब जाकर के आपके सुन्दर स्वर्णिम व्यक्तित्व का निर्माण होगा शेश आगे विचार करेंगे गुवर्ण गुरुवर् विशुद्शागर्जी माराज की